राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का RCN News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आपके जहन में एक सवाल होगा, आखिरकार TGT PGT भर्ती परीक्षा में इतना विलंब क्यों हो रहा है? आपके जहन में यह भी सवाल होगा कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब तक आएगी। आपके जहन में यह भी सवाल होगा कि CTET का विस्तृत नोटिफिकेशन आ ही नहीं रहा है, परीक्षा दिसंबर माह में प्रस्तावित है, कब आएगा और कब आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी। जूनियर शिक्षक भर्ती परिणाम के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बताया गया था कि शासन के द्वारा प्रस्ताव पर मुहर लगा दिया गया, लेकिन प्रेषित नहीं किया गया। क्या अभी तक पीएनपी को प्राप्त हुआ? जो शासन को प्रस्ताव भेजा गया था जिस पर मुहर लगी, क्या पीएनपी को अभी तक प्रस्ताव पर जो मुहर लगाया गया था वह प्रेषित किया गया? परिणाम कब तक आएगा, पूरी जानकारी 100% ऑथेंटिक दूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। उससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और नौकरी पाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी सरकारी नौकरी लग जाए, लाख प्रयास करते हैं, ऐसा कभी-कभी आपके साथ हो जाता है कि आप चयनित होने से चूक जाते हैं, कभी दो नंबर से, कभी चार नंबर से, कभी छः नंबर से। अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं, अपने नंबर को इंक्रीज करना चाहते हैं, अपने आप को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो टेक्स्ट बुक के द्वारा आपके लिए ज़बरदस्त टेस्ट सीरीज तैयार करवाया गया है। इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप अपने आप को इम्प्रूव कर पाएंगे, अपने नंबर को इंक्रीज कर पाएंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक साल तैयारी का आपको मौका दिया जाएगा। कितने में? चार सौ रुपये में। कब चार सौ रुपये में आपको मिलेगा? जब RCN कूपन कोड का यूज करेंगे। जब RCN कूपन कोड का यूज करेंगे तो आपको बीस प्रतिशत का डिस्काउंट मिलेगा और एक साल तक आपको पाँच सौ अस्सी प्लस एग्ज़ाम्स की तैयारी का मौका मिलेगा। पैंतालीस हज़ार प्लस मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा। ऑफ़र चौबीस घंटे के लिए है। चौबीस घंटे के बाद यह ऑफर समाप्त हो जाएगा। साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप UP triple S C BDO re exam की तैयारी कर रहे हैं तो री एग्ज़ाम की तैयारी को बेहतर करने के लिए अगर आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका बीडीओ में सिलेक्शन हो जाए, पिछली बार आपका दो चार छः नंबर से रुक गया था, आपकी बार बेड़ा पार हो जाए, तो आपके लिए टेक्स्ट बुक की तरफ से वीडियो मॉक टेस्ट तैयार किया गया है। इस मॉक टेस्ट के माध्यम से आप अपने आप को आंक पाएंगे, आप अपनी तैयारी को परख पाएंगे, आपने कितनी बेहतर तैयारी की है। अब तक एक लाख से अधिक लोग इस मॉक टेस्ट से जुड़ चुके हैं। अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके कुछ चार्जेस के साथ आप जुड़ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, पाँच सौ अस्सी प्लस एग्जाम्स की तैयारी का मौका मिलेगा। कितने में? मात्र चार सौ में। चार सौ में तभी मिलेगा जब आप RCN कूपन कोड का यूज़ करेंगे। चौबीस घंटे के लिए ऑफर है। अगर आप चौबीस घंटे में इसे परचेज नहीं करते हैं तो यह हो सकता है नौ सौ या हज़ार रुपये हो जाए।
तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, उस लिंक पर क्लिक करके इसे परचेज कर सकते हैं। पहली खबर के बारे में बात करेंगे, उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें। TGT PGT परीक्षा तिथि की घोषणा अभी तक नहीं हुई, आखिरकार इतना विलंब क्यों हो रहा है? आपके जहन में एक सवाल होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, अब की बार जो सेंटर बनाया जा रहा है, देखिए पिछली बार तो आरोप लग गया था, अब की बार सेंटरों का इस तरह से निरीक्षण किया जा रहा है, बाकायदा उसे जांचा परखा जा रहा है जिससे कोई आरोप न लगे, पेपर आउट की जो घटनाएं सेंटर से होती हैं उस पर लगाम लग सके। तो अब सेंटरों का वेरिफिकेशन कार्य चल रहा है और कई सेंटरों की सूची भी मांगी गई है। जब यह कार्य पूरा हो जाएगा तब जाकर परीक्षा तिथि की घोषणा होगी। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस चैनल के माध्यम से एक बार नहीं कई बार बताया गया है कि 15 नवंबर के पहले परीक्षा कंडक्ट नहीं कराई जाएगी। 15 नवंबर के बाद और दिसंबर तक परीक्षा कंडक्ट कराई जा सकती है, यानी कि 15 नवंबर के पहले नहीं, 15 नवंबर के बाद दिसंबर तक जा सकता है। साक्ष्य देना चाहता हूं, नहीं तो आप कह देंगे कि मैंने किसी की कॉपी की है। इस चैनल की कॉपी करने वाले बहुत हैं, लेकिन जो इस चैनल से नए जुड़ते हैं या नया वीडियो देखते हैं, पहली बार वीडियो देखते हैं, उन्हें भ्रम हो जाता है। इसलिए भ्रम को दूर करने के लिए मैं आपको साक्ष्य देना चाहता हूँ। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर RCN News Today का टेलीग्राम चैनल देख रहे हैं, आज मेरे द्वारा जो वीडियो बनाया गया था उसमें बताया गया था कि 100% मैं आपको सही जानकारी देता हूं, बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप वीडियो पूरा देखते होंगे तो आपको 100% जानकारी मिलती होगी। और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा गया है मेरे द्वारा, breakingnews, TGT PGT परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण कार्य चल रहा है, परीक्षा 15 नवंबर के बाद दिसंबर तक कंडक्ट कराया जाएगा। इसके पहले भी कई बार मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई है कि 15 नवंबर के पहले किसी भी हाल में परीक्षा कंडक्ट नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा, इसके कई कारण बताए गए थे। अगर आपने वीडियो को पिछला नहीं देखा, वीडियो को पूरा सुनते नहीं है, तो सुनने की आदत डालिए। मेरी जानकारी अगर आप पा गए, मेरे द्वारा जो बताया गया उसे ध्यान से सुन लिए। अगर कोई आपसे बात करता है, अगर मेरी जानकारी को उसके सामने रख देंगे, जिस तरह से मैं आपको बताता हूँ, गारंटेड है आपको कोई फेल नहीं कर पाएगा। आप जो बताएंगे वही वह मानकर जाएगा। इसलिए वीडियो को पूरा सुनने की आदत डालें और पिछला मेरा रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए कि मेरे द्वारा जितनी भी जानकारी आपको आज तक दी गई है कितनी सही है। इसलिए मैं कहता हूं वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास करें। कुछ लोग कहते हैं ऐड लगा देते हो, भैया 5 लोग मेरे साथ काम करते हैं, उनका भी पेट है तो ऐड लगाना पड़ता है, लेकिन आपको उस ऐड के साथ साथ सही जानकारी दे रहा हूं, इतना कम है। फ्री में जानकारी ले रहे हो, 500 का एमबी भरा के 84 दिन वाला 600 का, और फ्री में जानकारी ले रहे हो, घर में बिस्तर पे बैठे होगे, सो रहे होगे या हो सकता है कि कहीं घूमने गए मोबाइल निकाल के देख लिए, तो आप तो मोबाइल निकाल के देख रहे हो, कहीं चाट पकौड़ी खा रहे हो, और मैं आपके लिए जानकारी ढूंढ कर ला रहा हूँ, सही जानकारी दे रहा हूँ, गलत जानकारी दे भी नहीं रहा हूँ। तो आप लोगों को इतना दुख होता तो दुख आपको नहीं होना चाहिए, आपको क्यों सही जानकारी से मतलब होना चाहिए। जो मैं ऐड दिखाता हूँ, मेरे साथ जो पांच लोग काम करते हैं उनके लिए दिखाता हूँ, उनके पेट के लिए दिखाता हूँ, उनको भी कुछ देना पड़ता भैया, बात को समझ रहे हैं। इसलिए आप वीडियो को शेयर करें, हमसे जुड़ें, जोड़ें, जिससे आपको सही जानकारी समय समय पर मिल सके। लेकिन मैं इतना कहूँगा, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और बातों को नोट कर लिया करें, जिससे तीन महीने बाद आपको मेरी बात याद रहे। तो आपको इस बात की जानकारी मिल गई होगी कि TGT PGT परीक्षा कब तक होगी। अगली अपडेट है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक आएगा? देखिए, मेरे द्वारा आपको कई बार बताया गया है कि नवंबर दिसंबर पर इस पर काम धीरे धीरे शुरू होगा। 2023 में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की घोषणा की जाएगी। मार्च अप्रैल तक नई भर्ती का विज्ञापन आएगा और जुलाई माह तक, जून जुलाई अगस्त तक सुपर टेट की परीक्षा कंडक्ट कराई जा सकती है। क्यों कहा गया, इसके कई रीजन थे और कई रीजन मेरे द्वारा आपको बताया गया है। मैं हूँ, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, भारत में शिक्षकों के लाखों पद खाली है। देश के प्रधानमंत्री जी दावा करते हैं, uttar pradesh के मुख्यमंत्री जी दावा करते हैं शिक्षकों की भर्ती पूर्ण है, शिक्षक और छात्र अनुपात सही है। लेकिन इस रिकॉर्ड को अगर आप देखेंगे तो रिकॉर्ड को देखकर चौंक जाएंगे। देखिए, ग्यारह दशमलव सोलह लाख पद खाली पड़े हैं टीचर्स के यूनेस्को के मुताबिक। दो दशमलव अड़तालीस लाख टीचिंग पद सिर्फ बिहार में खाली हैं। बारह हज़ार चौवालीस टीचर के पद एक हज़ार दो सौ सैंतालीस केंद्रीय विद्यालयों में खाली हैं। छः हज़ार दो सौ दस टीचिंग पद खाली हैं बयालीस केंद्रीय यूनिवर्सिटी में। लगभग हर राज्य में टीचर भर्ती कानूनी विवादों में उलझी है। पैंतालीस घंटे हर हफ्ते काम करना हर टीचर को आरटीई के मुताबिक पचपन से साठ घंटे हर हफ्ते और औसतन काम कर रहे हैं टीचर। इसका मतलब कि देश में टीचरों की, टीचरों की बहुत कमी है। पूरे राज्य का आंकड़ा दिया जाए दिया गया है और आपको बताने का प्रयास किया गया है कि देश में कितने टीचरों की कमी है। जब शिक्षा व्यवस्था ही सुदृढ़ नहीं रहेगी, शिक्षा व्यवस्था ही सही नहीं रहेगी, तो आखिरकार छात्रों को शिक्षा कैसे बेहतर मिल सकता है। लेकिन uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, उनके मंत्री जी कहते हैं कि शिक्षक और छात्र अनुपात सही। देखिए, मुख्यमंत्री जी तो कुछ बोलबे नहीं करते हैं। शिक्षक भर्ती के बारे में कहेंगे पारदर्शी पारदर्शी पारदर्शी, लेकिन आज तक उनके द्वारा यह नहीं कहा गया कि हम इतनी भर्ती भविष्य में करेंगे, कब करेंगे, या करेंगे, वह करेंगे, संविदा करेंगे, प्राइवेट करेंगे, हम आउटसोर्सिंग पे ग्यारह महीने के लिए रखेंगे या संविदा के अलावा कोई भर्ती नहीं कर, कुछ तो बताना चाहिए, कुछ भी नहीं बता रहे हैं। लेकिन जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उन सभी को बताना चाहता हूँ जो यूपी टेट CTET क्वालिफाई हैं, एक बार यूपी टेट की परीक्षा और होगी। यूपी टेट की परीक्षा के बाद ही, CTET के परीक्षा के बाद ही आपको नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी, वह भी 2023 में। 2023 के पहले आप नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती भूल जाइए uttar pradesh में। और मैं आपको इतना तक बता दे रहा हूँ कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी तो आएगी, बस आपको तैयारी करना। सुपर टेट जून जुलाई के पहले होने की संभावना नहीं है, उसके बाद ही हो पाएगा, ऐसी उम्मीद दिख रही है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि जानकारी कलेक्ट करता हूं तब आप तक पहुंचाता हूं। देखिए, कोई भी चैनल वाला आपको प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में जानकारी नहीं दे रहा है। जानकारी आपको तब देगा जब समाचार पत्र में छपेगा, और जब समाचार पत्र में छपेगा तो सभी लोग पढ़ेंगे। तो उससे पहले मैं आपको जानकारी देने का प्रयास करता हूं कि छः महीने पहले मेरे द्वारा जो बताया गया, क्या छः महीने बाद वह सही हो रहा है या नहीं, इसकी पुष्टि आपको खुद करना। इसलिए कहता हूं, जब मेरे द्वारा वीडियो अपलोड किया जाएगा तो टाइमिंग लिख लिया करिए, समय लिख लिया करिए भैया, समय। उसके बाद नोट करके एक कागज़ में कहीं रख दीजिए, और जब भर्ती का विज्ञापन आए, जब कार्य प्रक्रिया आगे बढ़े, तब उसको निकालिए। इस चैनल के माध्यम से क्या बताया गया था, आपको उसी दिन विश्वास पड़ जाएगा। मुझे लगता है आप इस चैनल से एक हज़ार नहीं दस हज़ार लोगों को जोड़ देंगे, गारंटेड है। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं, मेहनत से तैयारी करने की आवश्यकता है। मेहनत से भैया तैयारी करते रहिए, किसी के गुम बातों में मत आइए। आपको जो करना है करिए, मांग करिए, ज्ञापन दीजिए, जो भी करना करिए, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपको 2023 में देखने को मिलेगी लगभग 30 से चालीस हज़ार पदों पर। अगर आप थोड़ा प्रयास करेंगे, मांग मांग करेंगे, चुनाव का समय 2024 का रहेगा तो हो सकता है कुछ पद बढ़ जाए, कुछ पद बढ़ जाए, ज़्यादा नहीं, कुछ पद। अगली अपडेट है CTET विस्तृत नोटिफिकेशन को लेकर। देखिए, CTET विस्तृत नोटिफिकेशन पर कार्य पूरा हो गया है। CTET विस्तृत नोटिफिकेशन पर कार्य पूरा हो चुका है। बहुत जल्द नोटिफिकेशन आने वाला है, यानी कि नोटिफिकेशन नेक्स्ट वीक तक कभी भी जारी किया जा सकता है। नेक्स्ट वीक तक, तक का मतलब आप लोग समझते हो आज से लेकर नेक्स्ट वीक तक, और 3 सितंबर के आसपास, यानी कि 30 सितंबर के पहले या 30 सितंबर के आसपास आवेदन प्रक्रिया शुरू करने पर काम चल रहा है, और दिसंबर में आपकी परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी जो कि जनवरी तक चलेगा, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। तो आप मेरी बातों को अगर ध्यान से सुनते होंगे, नोट करते होंगे, तो आपको सच्चाई से रूबरू करा दिया जाता है और भविष्य में आपको उस बात की पुष्टि भी हो जाती है जो मेरे द्वारा बताया गया वह कितना सही है। अगली अपडेट है जूनियर शिक्षक भर्ती संशोधित परिणाम को लेकर। जूनियर शिक्षक भर्ती संशोधित परिणाम के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बताया गया कि प्रस्ताव पर मुहर लग गया है। कुछ लोग कहते हैं कि प्रस्ताव पर मुहर कैसे लग गया, समाचार पत्र में बताया गया। देखिए, अगर कोई कागज डीएम ऑफिस में है, मान लीजिए मुख्यमंत्री ऑफिस को हम डीएम ऑफिस मान लेते हैं एग्जाम्पल के रूप में, और तहसील को हम मान लेते हैं पीएनपी, जो कागज़ तहसील से डीएम ऑफिस को भेजा गया उस पर डीएम साहब ने अपना मुहर उहर लगा दिया, यानी कि मुख्यमंत्री जी ने अपना मुहर लगा दिया। मैं एग्जाम्पल के रूप में समझा रहा हूँ। अब जब डीएम ऑफिस से तहसील में आएगा तभी तो तहसील में जब आप पूछने जाएंगे तभी तो बताएंगे भैया मुहर लग गया, तहसील में कागज़ आ गया, अब आपका परिणाम जारी हो जाएगा। उसी प्रकार से जब मुख्यमंत्री के पास कागज पहुंचता, मुख्यमंत्री ने प्रस्ताव पर मुहर लगा दिया, शासन के द्वारा मुहर लगा दिया गया। जब तक पीएनपी को प्राप्त नहीं होगा, जब तक पीएनपी को प्राप्त नहीं होगा तो कोई भी पत्रकार पीएनपी से बात करने जाएगा, सचिव बात करेगा तो कहेंगे शासन को प्रस्ताव भेजे हैं, अभी तक मुहर नहीं लगी है। प्रस्ताव भेजे ये भी नहीं कहेंगे मुहर नहीं लगी है, कहेंगे प्रस्ताव भेजा गया है, जब अनुमति मिलेगी तो आए। अनुमति तब तक वह नहीं मानेंगे जब तक उनके पास कागज नहीं पहुंच जाए। तो मैं आपको बता दूं, जल्द ही प्रेषित कर दिया जाएगा। मेरे द्वारा कहा गया, बीच में छुट्टियां काफ़ी थी तो अभी तक नहीं आया है। हाँ, आज से लेकर काउंटडाउन शुरू है, चार दिनों के अंदर कुछ ना कुछ सूचना प्राप्त हो जाएगी। जो भी जानकारी होगी इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। चार दिन का मैं आपको अल्टीमेटम दे रहा हूँ, चार दिन का समय दे रहा हूँ, चार दिन के अंदर ऑथेंटिक जानकारी आपको मिल जाएगी, बस चार दिन। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर।